तो नमस्कार, हमारे एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप आठवीं और दसवीं के बाद पुलिस में कैसे आ सकते हैं, और साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये चीज़ें भी बताऊंगा कि पुलिस में आपका हाइट कितना लगेगा, आपका चेस्ट कितना होना चाहिए, आपका जो एज है वो सब कितना लगता है। ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये चीज़ें भी बताऊँगा कि आप जैसे अगर पेपर में बोनस हासिल कैसे कर सकते हैं, और हासिल करने के साथ साथ आपको एक इवेंट जैसे कि आप कोई चीज़ में नेशनल हो या आपके पास कोई एनसीसी है या एनएसएस है, इन सब चीज़ों में आपको कितना कितना नंबर देने का प्रावधान है, ये सब चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है। पुलिस बनने के लिए तो सबसे पहले आपको कोई भी मान्यता प्राप्त बोर्ड स्कूल से दसवीं पास आउट होना ज़रूरी है। अगर आप नक्सल प्रभावित क्षेत्र से हैं, जिधर नक्सल समस्या एक गंभीर समस्या है, उधर आपको आठवीं पास आउट होना ज़रूरी है। इसके बाद आता है हमारा उम्र, जो कि कुछ इस प्रकार है, जैसे कि जनरल व ओबीसी के लिए है 28 वर्ष, तथा जनरल और ओबीसी इन दोनों वर्ग को कोई छूट नहीं दिया गया है, तथा एसटी व एससी वर्ग को चार वर्ष का छूट दिया गया है। तो उम्र के बाद हम बात करते हैं ऊंचाई की, जो इस प्रकार है, जैसे जनरल, ओबीसी व एससी के लिए है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर व एसटी के लिए है एक सौ अंठावन सेंटीमीटर, तथा इसी के साथ हम बात करते हैं बस्तर संभाग वालों की, तो उनके लिए है एक सौ तिरपन सेंटीमीटर। तत्पश्चात आता है हमारा सीना, सीना अर्थात चेस्ट। पुलिस भर्ती में चेस्ट में जनरल, एससी व ओबीसी को कोई छूट नहीं दिया गया है, ओनली एसटी वर्ग को छूट दिया गया है। जैसे हम बात करेंगे जनरल, एससी व ओबीसी को, चेस्ट में लगता है हमारा इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए, और इन तीनों वर्गों को अपना चेस्ट पंप करके 86 सेंटीमीटर करना रहता है, और एसटी वर्ग को छिहत्तर सेंटीमीटर से पंप करके इक्यासी सेंटीमीटर करना पड़ता है। इस मापदंड के अनुसार आपका चेस्ट कम पड़ रहा है तो आप हमें कमेंट में जाके ज़रूर बताइए, ताकि हम आपके लिए कंप्लीट वीडियो ले ला सकें। और अगर आप पाँच सेंटीमीटर फुलाने में भी असमर्थ हैं तो भी आप हमें कमेंट में जाके ज़रूर बताइए, जिससे रिलेटेड हम वीडियो और एक्सरसाइज आपके लिए लाएंगे। अब हम अंत में बात करेंगे बोनस अंकों का। अगर आपके पास हैवी लाइसेंस होगा तो आपको पाँच अंक दिया जाएगा। अगर आपके पास एनसीसी, एनएसएस और कोई स्पोर्ट्स में नेशनल में गोल्ड मेडल है, चाहे आप एकल में लाए हो या फिर टीम में लाए हो, तो आपको पाँच अंक देने का प्रावधान है। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं है कि आप N S S, N C C, heavy licence या स्पोर्ट्स में भी आप नेशनल सर्टिफिकेट रखे हैं तो आपको सभी स्पोर्ट्स और इवेंट का पाँच पाँच नंबर दिया जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको अधिकतम नंबर सिर्फ दस नंबर ही या दस अंक ही दिया जाएगा। कि अभी मेरा ट्रेनिंग चल रहा है, उसके बावजूद मैं आप लोगों को कुछ जानकारी देने के लिए समय समय पे वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। जैसे कि आप अभी देख सकते हैं मेरा अभी ड्यूटी है, लेकिन मैं ड्यूटी टाइम में आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।